Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए फिर से एक न्यू केक डेकोरेशन का वीडियो लेके आई हूँ। ये मेरा टू टायर chocolate केक था जो कि बहुत ही लो बजट में बनाया था। तो चलिए हम लोग बनाना शुरू करते हैं। मैंने ना 250 ग्राम प्रेमिक्स लिया था रेडीमेड और है ना मैंने ना 400 ग्राम क्रीम ली थी और इससे मैंने दो स्पंज केक के बेक कर लिए थे और इसके अंदर मैंने केक की फाइनल फिनिशिंग कर दी थी क्रीम से। उसके बाद मैंने चॉकलेट गनाश को मेल्ट करके इस तरीके से ना केक ऊपर वाले केक के ऊपर सिर्फ ड्रिप से बनाई थी और नीचे वाले भाग को मैंने पूरा कवर कर दिया था, जिससे कि ना वो नीचे का और ऊपर का ऊपर वाले भाग को भी मैं कवर करने वाले थी, लेकिन कस्टमर ने बोला था इसके ऊपर नाम लिखेगा, इसलिए फिर मैंने इसको ऐसे ही छोड़ दिया था। फिर मैंने इसके ऊपर है ना कुछ टू डी नोजल से ना फ्लावर बना दी थी। फ्लावर मैंने ना चॉकलेट गनाश जो बचा हुआ था उसके अंदर थोड़ी सी क्रीम मिलाकर उसी से मिक्स करके मैंने इस तरीके से कुछ फ्लावर बना दिए और जो क्रीम और थोड़ा सा बच गया था उसको मैंने ना वाइट क्रीम में मिलाकर इस तरीके से क्रीम कलर का क्रीम बना दिया और इससे मैंने ना बहुत ही अच्छी तरीके से नीचे की तरफ छोटे छोटे स्टार नोजल से इस तरीके से बॉर्डर बना दी, जिससे कि हमारे केक की फिनिशिंग बहुत ही सुंदर लग रही थी। और ये केक मुझे ना बहुत ही जल्दबाजी में देना था क्योंकि ये उन्हें ना बर्थडे पार्टी के लिए बाहर लेके जाना था और उन्होंने ना बहुत ही लास्ट मोमेंट में ही मुझे ऑर्डर दिया था। वो पहले से बताना भूल गए थे, लेकिन मैंने फिर भी इस केक को कंप्लीट किया था क्योंकि वो हम मेरे घर के जस्ट पास में रहते और उस वो हमेशा अपने बर्थडे के सारे केक मुझसे लेती, इसलिए मैं उन्हें मना नहीं कर पाई थी। फिर मैंने इस तरीके से छोटे छोटे स्टार बॉर्डर स्टार नोजल से बॉर्डर बना दी क्योंकि इतनी जब जल्दबाजी में केक के ऑर्डर आते तो कुछ डिज़ाइन समझ में ही नहीं आती। फिर भी मैंने इस केक को कंप्लीट किया था और इसके ऊपर फिर मैंने ना कुछ चॉकलेट बनाकर पहले से रख ली थी। डार्क कंपाउंड को मैंने मेल्ट करके चॉकलेट वाले अल्फ़ाबेट में मैंने ना इस तरीके से नाम सेट कर ली और जो चॉकलेट्स वाले चॉकलेट्स के मोल्ड आते हैं उसके अंदर भी कुछ चॉकलेट बना ली थी, जिससे कि ये चॉकलेट्स मैंने इसके ऊपर एक एक लगा दी, जिससे कि हमारा डेकोरेशन बहुत ही सुंदर लग रहा था। और मेरे पास कुछ गोल्डन वाले पल्स रखे हुए थे, मैंने ना सभी फ्लावर पर एक एक पल्स लगा दिए थे और जो बॉर्डर थी ना उनके ऊपर भी पल्स लगा दी, जिससे कि हमारा केक दिखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगता है। जब आप है ना इस तरीके से पल्स या फिर है ना सिल्वर स्प्रे कर देते हो या फिर कलरफुल बॉल्स डालते हो ना, जिससे आपका केक दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर लगता है। अगर आप इन चीज़ों का यूज़ नहीं करते तो आप प्लीज़ यूज़ करके ज़रूर देखिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे से इस तरीके से और भी वीडियो देखना चाहते हैं, आप किसी भी रेसिपी चाहते हैं केक की, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएगा, मैं आपके साथ में वो भी शेयर करूँगी। मैं आपके लिए रोज़ एक न्यू वीडियो लेके आती हूँ। प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मेरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. जय श्री महाकाल। मिलेंगे हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में।